नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. पाव भर भिंडी या परवल के साथ मिर्ची धनिया फ्री में लेने का चलन सुना होगा आपने, या भड़भूंजे की दुकान पर खड़े हुए तो तौलते तौलते दस ताना मूंगफली का ऐसे ही चटका दिया, या रिक्शे वाले ने बारह रुपया किराया मांगा तो दस रुपए देकर सोचा दो रुपए बचा लिए। कुछ लोग होटल में जाते हैं तो वहां से पाँच पाँच ग्राम शैम्पू और कंडीशनर की शीशियां भर लेते हैं। इंतहा तो यह है कि प्रचंड रूप से गंजे शावर कैप उठाकर बैग में डाल लेते हैं कि चलो कुछ तो वसूल हुआ। इसको चिंदी चोरी कहते हैं। लेकिन यह तो साधारण लोगों की दुनिया है, खासकर मिडिल क्लास वाले ऐसा करते हैं, या कहिए उनकी आदतों में शुमार होता है। लेकिन फोर्ब्स के लिस्ट में शामिल होने वाले दुनिया के धन्ना सेठ भी ऐसी चिंदी चोरियां करते हैं क्या? वो भी वो लोग जिन्हें उनके असली नाम से कम और किंग और बादशाह से ज्यादा पुकारा जाता है, जो तीन तीन सौ करोड़ के बंगले में रहते हैं, प्राइवेट जेट से उड़ते हैं, दुनिया के कई देशों में जिनकी जायदाद है और जिनकी रोज की कमाई करोड़ों में छूती है। जी हां, हम बात कर रहे हैं किंग खान उर्फ बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख़ खान की। यह खबर बताने में मुझे बहुत बुरा लग रहा है कि शाहरुख़ खान को कस्टम चोरी के आरोप में मुंबई एयरपोर्ट पर रोक लिया गया, उन्हें बैठाया गया और उनसे लगभग एक घंटे तक पूछताछ की गई, क्योंकि उनकी पलटन के बैग से इतनी महंगी महंगी घड़ियां निकली कि कस्टम वालों की आंखें चौंधिया गई। और घड़ियां क्या, घड़ियों की पूरी दुकान कहिए। और अब पति पहनते हैं वो घड़ियां, इसमें कोई बुराई नहीं है। बुराई तब हो जाती है जब आप करोड़ों रुपए की घड़ी दुबई से लाते हैं और मानकर चलते हैं कि जिस बॉलीवुड के बादशाह और किंग खान की एक झलक के लिए लोग पागलों की तरह खड़े रहते हैं, बड़े-बड़े नेता और अफसर जिसके साथ सेल्फी खिंचवाने के लिए मरते हैं, उसे कस्टम के अफसर रोकने की हिम्मत कैसे करेंगे? कैसे कहेंगे कि हुजूर आपने कस्टम की चोरी की है? और कस्टम ना चुकाने का सीधा मतलब होता है आप देश का नुकसान कर रहे हैं। जाहिर सी बात है ऐसा चलता रहा होगा पहले, लेकिन 11 नवंबर की रात नहीं चला। किंग खान और बॉलीवुड बादशाह अपनी पूरी ठसक के साथ आगे बढ़ रहे थे एयरपोर्ट पर। उनके साथ उनकी पूरी टीम थी, मैनेजर पूजा डडलानी थी, बॉडीगार्ड थे और भी तामझाम था। मुंबई एयरपोर्ट पर कस्टम अधिकारियों को उन पर शक हुआ और शाहरुख़ खान से कहा कि हमें आपकी टीम का बैग चेक करना पड़ेगा, आप जरा किनारे आ जाइए, आपसे पूछताछ भी करेंगे। सोचिए, कस्टम फीस की चिंदी चोरी के चक्कर में अफसरों ने शाहरुख़ खान को किनारे खींच लिया। उनसे करीब एक घंटे तक पूछताछ भी हुई। यह मामला कस्टम ड्यूटी न भरने को लेकर हुआ। वो एक इवेंट में शिरकत करने के लिए दुबई गए थे। वहां से लौटते ही मुंबई एयरपोर्ट पर उन्हें रोक लिया गया। चलिए जरा पूरे मामले को तफसील से समझते हैं, क्या घड़ियां थी, क्या मामला था।
शाहरुख़ खान एक बुक लॉन्च के कार्यक्रम में अपनी पलटन के साथ शारजा गए थे। सूत्रों के मुताबिक वहां से वो एक प्राइवेट चार्टर प्लेन VTR-SG से मुंबई लौटे थे। एयरपोर्ट के T3 terminal पर रात करीब साढ़े बारह बजे उनकी टीम रेड चैनल पार कर रही थी। स्कैनिंग मशीन से जैसे ही उनके माल असबाब से भरे हुए बैग गुजरने लगे, कस्टम अधिकारियों की आंखें चौंधियाने लगी। शाहरुख की टीम से बैग चेक कराने को कहा गया और बैग खुले तो इंपोर्टेड घड़ियों की दुकान खुल गई। शाहरुख और उनकी टीम के बैग में कस्टम के अधिकारियों ने करीब 18 लाख रुपए कीमत की घड़ियां पकड़ी। चिंदी चोरी की इंतहा यह है कि बैग में कई घड़ियों के डिब्बे खाली थे और घड़ियां कहीं और रखी थी। मतलब शाहरुख की कंपनी ने सोचा होगा कि कस्टम के चक्कर से निकलते ही घड़ियां वापस डिब्बे में रख देंगे। जाहिर है कस्टम ड्यूटी चुराने के इरादे से ऐसा किया गया होगा, क्योंकि इन सब की कस्टम ड्यूटी नहीं भरी गई थी। लिहाजा बॉलीवुड के किंग और बादशाह और शाहरुख़ खान को पूछताछ के लिए बैठा लिया गया। बताइए कहां से खरीदा, कितने का खरीदा, पैसा कैसे चुकाया, बिल कहां है, वगैरह वगैरह। और जब शाहरुख को ही पूछताछ के लिए बैठा लिया गया तो उनकी मैनेजर, बॉडीगार्ड और टीम के दूसरे लोगों की बिसात ही क्या बचती है। अब जरा शाहरुख़ खान की कंपनी की घड़ियों में दिलचस्पी देखिए। रिपोर्ट्स के मुताबिक शाहरुख की टीम के पास से रोलेक्स घड़ी के छह डिब्बे, जी हां, बड़े-बड़े लोगों के पास एक होती है, वहां छह डिब्बे थे बैग में। इसके अलावा एस्पिरिट ब्रांड की आठ लाख रुपए की घड़ी, बबून एंड जुर्ब ब्रांड की घड़ी, मुझे तो ठीक से बोलना भी नहीं आ रहा, और एप्पल सीरीज की कई घड़ियां मिली। कस्टम विभाग ने पाया कि घड़ियों की कुल कीमत सत्रह लाख छप्पन हजार पांच सौ रुपए है। शाहरुख की टीम कस्टम चुकाए बिना निकलने की फिराक में थी। अपनी तरफ से होशियारी भी खूब की थी, डिब्बी कहीं और, घड़ी कहीं और। सोचिए, 700 मिलियन डॉलर की दौलत के मालिक को चिंदी चोरी के चक्कर में एयरपोर्ट पर बैठा लिया जाता है, उससे पूछताछ करनी पड़ती है और उससे कानून समझाना पड़ता है। हम फिर से बता दें कि कस्टम विभाग के अधिकारियों ने शाहरुख और उनकी पूरी टीम को न सिर्फ रोका बल्कि नियमों के उल्लंघन के आरोप में तकरीबन एक घंटे तक पूछताछ भी की। शाहरुख और उनकी मैनेजर पूजा डडलानी को तो तब भी घंटे भर बाद एयरपोर्ट से बाहर जाने दिया गया, लोगों ने देखा उनको निकलते हुए, लेकिन उनके बॉडीगार्ड रवि और टीम के दूसरे सदस्यों को कस्टम ने नहीं छोड़ा। विभाग अड़ा हुआ था कि शाहरुख़ खान है तो क्या हुआ, कस्टम ड्यूटी तो भरनी पड़ेगी। अच्छा, ऐसा भी नहीं है कि शाहरुख एंड कंपनी को कस्टम ड्यूटी भरने को कहा गया और वो चुकाकर आराम से निकल गए ना, उन्हें तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि चार्टर प्लेन से उड़ने वाले को कस्टम के सब इंस्पेक्टर ने बैठा लिया है कि पहले सारा हिसाब किताब क्लियर करो। और ड्यूटी और जुर्माना कितना था? छह लाख तिरासी हजार रुपए मात्र। शाहरुख़ खान के लिए छह लाख की रकम क्या होती है? नाखून के मैल के बराबर भी नहीं। तो कौन कहता है कि चार्टर प्लेन से उड़ने वाले शावर कैप और शैम्पू की मरगिल्ली शीशी बैग में नहीं डालते हैं? सोचिए, 12 बजे रात को टीम शाहरुख की चिंदी चोरी पकड़ी जाती है और सुबह करीब 5 बजे जुर्माने के तौर पर छह लाख तिरासी लाख रुपए भरने के बाद सभी को छोड़ा गया। अब जरा मजाक देखिए और कहानी का असली सिरा। एक घंटे की पूछताछ के बाद शाहरुख़ खान तो निकल गए, उनके मैनेजर पूजा डडलानी भी उनके साथ ही निकल गई, लेकिन फंसा कौन? बॉडीगार्ड रवि। जी हां, शाहरुख़ खान के बॉडीगार्ड पर आया रोलेक्स और एस्पिरिट जैसी घड़ियों की कस्टम ड्यूटी चुराने का इल्जाम। बॉडीगार्ड रवि और टीम के बाकी सदस्य रात भर एयरपोर्ट पर बैठे रहे। सुबह 5 बजे ड्यूटी और जुर्माना चुकाया गया, तब जाकर उन्हें छोड़ा गया। जाओ अपने मालिक से कह देना कि रोलेक्स और एस्पिरिट की घड़ी पहनने का शौक रखते हो तो कस्टम ड्यूटी तो चुकाया करो, और अगर कस्टम ड्यूटी मार लेने को ही अपना हुनर समझते हो तो काहे का किंग और काहे का बादशाह। कस्टम से मिली जानकारी के मुताबिक शाहरुख़ खान के बॉडीगार्ड रवि ने छह लाख तिरासी हजार रुपए का कस्टम चुकाया है। आपको पता ही है कि शाहरुख़ खान 2018 के बाद से ही स्क्रीन से गायब है। उनकी पठान जल्दी ही रिलीज होने वाली है, उसमें वो दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम के साथ नजर आएंगे। पठान के बाद वो जवान में नजर आएंगे और फिर राजकुमार हिरानी की डंकी में। डंकी, सोचिए कितनी बुरी बात है कि इतना बड़ा अरबपति 6 लाख रुपए की कस्टम ड्यूटी की चिंदी चोरी में रात भर अपने लोगों को एयरपोर्ट पर छोड़ दिया। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।